आम आदमी पार्टी के कारी करताओं द्वारा दिल्ली के MCD चुनाओं में तीन माहा के बड़े अंतराल के बाद मेर डॉक्टर शेली ओबेराई की जीत से पुरे भारत में खुशी जाहिर की है। इसी के चलते मध्य प्रदेश के खरगोन में आम आदमी पार्टी के कारीकरता उने श्रिक्रेशन टाकिस तिराहे पर आतिश बाजिकर मिठाई का वितर्ण किया। खरगाउन नगर के आम आदमी पार्टी की कारीकरता जयंत गुपता ने बताया कि भाजपा ने दिल्ली M.C.D. चुनाओ में छल कपड बैमानी एवं नियाई पालीका को गुमरह करके तीन महीने तक तन मंधन से मेयर नहीं बनने देने के लिए प्रयास करे परंतु भाजपा क पाखन्ड काम नहीं आया और आम आदमी पार्टी की मेयर बनी वहीं उन्होंने बदाई कि आने वाले दिनों में मध्यप्रदेश में 230 विधान सभा सीटों पर चुनाओ लड़ने के साथ कई विधान सभाओं में आम आदमी पार्टी अपनी जित दर्ज करेगी आम आदमी पार्टी खरगोन की और से मेयर बनने पर शेली और बेराई एवं समस्त कारीकरताओं को बहुत बहुत बधाई दी गई खरगोन से ब्यूरो की रिपोर्ट मार्ग दर्शन में पुरे मध्यपरदेश में 230 सीटों पर विधान सबा चुनाव लड़ेगी और उसी के चलते आज हमने यहां विजयी उच्छो मनाया है मध्यपरदेश में क्या लगता आपको आप पार्टी मध्यपरदेश में आप आद्मी पार्टी अपना जनाधार तेजी से बढ़ा रही है जहां बाच्षपा के आतंकयोम उसके पाखंड से पूरी जनता पर हेसान है वहीं कांग्रेस अल्प बीमारी में गरसीत है उल्यो घरस्ट है इसी के चलते पुरे मद्यपदेश में आदमी पार्टी अपना अलग स्थान बना रही है और पुरे मद्यपदेश में अगने जनाधार के साथ जिस प्रकार दिली, पंजाब, गुजरात में अपना जनाधार बढ़ा उसी प्रकार मध्यपदेश में भी अधना जनादार बढ़ा रही है और हम ब्रचंड बहुमत से जीतेंगे कितने सीटे आने की उम्मीद है भी चुनाव लड़ों के साथ देखिए हमारा अनुमान लगाना भी सही नहीं है परन्तो हमारे पूरे प्रयास है कि मध्यपदेश की सभी सीटों वहम अच्छे से चुनाव लड़े और ब्रचंड बहुमत से और एक तीशंपू सरकार दा बनकर हमारे समर्थन में हमारे साथ सरकार समर्थन लेके हमारे बनाने का प्रयास सरकार सभी जोगा पूरे मध्यपदेश में करेंगे क्या नामे आपको जैन्त गुपता आम आदमी पार्टी की खरगोर है आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दवाना बिल्कुल बिना कुले